प्रबु प्रसाद चानल में सभी भाई भेनों का स्वागत है आज कच्छे केले की सबजी बनाएंगे कच्छे केले की सबजी बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए दो कच्छा केला चिलका उतार के ऐसा काट लिया है दो टमाटर, दो तीन टमाटर, अद्रक, ग्रीन मिर्ची, करी पत्ता, हेंग, जीरा, ओयल, लाल मिर्ची पोडर, हल्दी पोडर, धनिया पोडर, स्वादनुसार, नमक, अभी टमाटो को, मिक्सी में डाल रही हूँ, आद्रक, ग्रीन मिर्ची, इसको नाइस पेस्ट कर लेंगे, अभी ग्यास पर कुकर रख रही हूँ, उसमें ओयल डाल रही हूँ, ओयल गरम होने के बाद, जीरा, हेंग, कड़ी पत्ता, जो भी इसके रखा था ना टामाटर पेस्ट वो भी इसमें डाल रही हूँ, हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक इसको अची तरह से मिक्स कर लेंगे, देखिए, तेल छूट रहा है, अब इसमें ये कटा हुआ, कच्चा केला डाल रही हूँ, इसको मिक्स कर लेंगे, ये पकने के लिए थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, इसको भी मिक्स कर लेंगे, कुकर ढखके, दो इशिल लेने से सबजी बन जाएगा, सबजी बन गया है, अब इसको सर्विंग बॉल में निकाल रही हूँ, कच्छे केले की सिंपल सबजी, सहज सबजी रेडी हो गया है, हारी धनिया से गार्निश कर रही हूँ, कच्छे केले की सबजी रेडी, करें झाल कर रही हूँ, झाल कर रही हूँ, झाल झाल